जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में स्वागत है। तो आप सभी को बता दें कि आज से आपके लिए जो हमारे चैनल पर जीके की वीडियो मिलेगी, ये जो वीडियो होगी दोस्तों, इसमें अब 10 के बजाय आपको 15 क्वेश्चन मैंने कर दिए हैं। क्योंकि दोस्तों आप सभी की रिक्वेस्ट भी आ रही थी कि सर इसमें कुछ क्वेश्चंस की संख्या जो है वो बढ़ा दीजिए, और मैंने आपके लिए क्वेश्चन की संख्या खास करके इसलिए भी बढ़ाई है कि अभी जो इंडियन army में भर्तियाँ जो है दोस्तों बहुत ही तेज़ी से की जा रही हैं। तो जाहिर है कि मार्च और अप्रैल में आपके जो है वो रिटन टेस्ट होने हैं, तो जिसकी वजह से दोस्तों आपका कोर्स कंप्लीट होना है, इसलिए मैंने क्वेश्चंस की जो संख्या है वो बढ़ा दी है। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आपका कोई फ्रेंड है जो कि इंडियन army की तैयारी कर रहा है, तो इसके साथ में आप हमारे इस चैनल को शेयर जरूर करें, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि इकलौता यूट्यूब पर ऐसा चैनल है जो आपके लिए ओनली इंडियन army की तैयारी कराता है। ठीक है, तो अगर आप इंडियन army की किसी भी ट्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये जो चैनल है वो बेस्ट है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। भारत में रेल सेवा का आरंभ किस वर्ष हुआ था? ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है ऑप्शन डी अठारह सौ तिरपन। ठीक है, भारत में जो रेल सेवा का आरंभ हुआ था दोस्तों वो सर्वप्रथम अठारह सौ तिरपन में किया गया था। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत के प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन थे? ठीक है, यहाँ पर दोस्तों जो बात हो रही है वो भारत के हो रही है। ठीक है, तो भारत के सबसे जो पहले अंतरिक्ष यात्री थे उनका नाम था राकेश शर्मा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है ऑप्शन सी राकेश शर्मा। दोस्तों अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर आता है तो आपको उसको साथ ही साथ कमेंट करके जरूर बताना है। अगर आप कमेंट नहीं करें तो आप वीडियो के लास्ट में आपका क्या स्कोर हुआ वो भी बता सकते हैं। जैसे इस वीडियो में पंद्रह क्वेश्चंस हैं तो आपके पंद्रह में से कितने क्वेश्चंस ऑलरेडी आपको पता थे, मतलब सही हैं, उसको आप कमेंट करके जरूर बताया करें। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? ठीक है, यूएनओ भी इसको बोलते हैं, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस के लिए। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन ए करेक्ट होगा, चौबीस अक्टूबर। क्वेश्चन नंबर फोर है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय है न्यूयॉर्क में। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है ऑप्शन सी न्यूयॉर्क। ठीक है, और न्यूयॉर्क कहाँ पर है? न्यूयॉर्क है आपका अमेरिका में, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन हैं आपके चौदह सितंबर, पाँच सितंबर, सात सितंबर या फिर बीस सितंबर। तो दोस्तों जो हिंदी दिवस मनाया जाता है वो मनाया जाता है आपका चौदह सितंबर के लिए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है चौदह सितंबर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को भारत की राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस। अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस के अंतर्गत हिंदी के लिए भारत की राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इसमें मैंने जो फिफ्टीन क्वेश्चंस लेके आया हूँ आज आपके लिए, ये पूरे के पूरे क्वेश्चन आपकी जो इंडियन army के रिटन एग्जाम है उसमें रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। तो एक एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और अगर आप, आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब वो Shiva Telegram channel Shiva online classes से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्ष बाद होता है? ठीक है, ओलंपिक खेल जो होते हैं इनका आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है ऑप्शन डी, चार वर्ष बाद। क्वेश्चन नंबर एट है, भारतीय मरुस्थल का नाम क्या है? तो दोस्तों भारतीय मरुस्थल का नाम है थार, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है ऑप्शन ए, थार मरुस्थल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन जो है वो आपकी आर्मी जीडी, खासकर आर्मी जीडी और ट्रेडमैन के लिए काफ़ी बार रिपीट होता रहता है। तो ये है दोस्तों, काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? ठीक है, और क्वेश्चन इस तरह से भी आ जाता है कि काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है और ये किसके लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य है वो असम में स्थित है और ये दोस्तों गेंडे के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। यहाँ पर भारतीय गेंडे पाए जाते हैं, तो गेंडा के लिए जो है काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर टेन है, उज्जैन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो सबसे पहले तो आप सभी को बता दें कि उज्जैन जो है वो मध्य प्रदेश में है और ये सिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है ऑप्शन ए, सिप्रा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आपने इस चैनल पे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आपको एक चीज़ और बता देते हैं दोस्तों कि इस वीडियो की अगर आप पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel Shiva online classes से डाउनलोड कर सकते हैं।
ये जो पीडीएफ होगी दोस्तों बिल्कुल फ्री होगी, इसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु बिजली की सबसे बड़ी सुचालक है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही आंसर है ऑप्शन ए चांदी। क्वेश्चन नंबर बारह है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी आपके जो एग्जाम है इसमें काफ़ी बार रिपीट होता रहता है। तो ये क्वेश्चन है दोस्तों, गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है या फिर गोबर गैस में मुख्य रूप से कौन सी गैस पाई जाती है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो सही आंसर है वो है option A methane gas. Question number thirteen है, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसने कहा था? तो दोस्तों स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा कहा था बाल गंगाधर तिलक ने। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर है option A Bal Gangadhar Tilak. Question number fourteen है, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितने समय के लिए किया जाता है? मतलब जो राज्यसभा के सदस्य होते हैं उनका चुनाव कितने वर्षों के लिए किया जाता है? तो दोस्तों राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं उनका चुनाव किया जाता है आपका छः वर्ष के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर है छः वर्ष। और यहाँ पर एक बात आपको और बता दें कि जो लोकसभा के सदस्य होते हैं उनका जो कार्यकाल होता है या फिर उनके लिए जो चुना जाता है वो चुना जाता है दोस्तों पाँच वर्ष के लिए। ठीक है, राज्यसभा छः वर्ष और लोकसभा पाँच वर्ष के लिए। याद रखिएगा, यहाँ पर आपके दो क्वेश्चन क्लियर हो चुके हैं। तो आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हिंदी भाषा की लिपि क्या है? हिंदी भाषा की कौन सी लिपि है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए देवनागरी। हिंदी भाषा की देवनागरी लिपि है। और अगर यहाँ पर क्वेश्चन आ जाए दोस्तों कि पंजाबी भाषा की कौन सी लिपि है, तो पंजाबी भाषा की लिपि होती है गुरुमुखी। ठीक है, तो ये थे आज के पंद्रह क्वेश्चन। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। अगर आप इसकी पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। यहाँ पर मैं दोस्तों डेली बेसिस पे पीडीएफ शेयर करता रहता हूँ। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।